हम विश्वगुरु की बात करते हैं। भारत विश्वगुरु बनना चाहता है, यह उसकी स्वाभाविक गति है। यह सिर्फ आर्थिक उन्नति से नहीं होने वाला है। दूसरों की लिखी हुई किताबों को रटकर हम विश्वगुरु बनने वाले नहीं हैं। विश्व भारत की ओर रटा रटाया ज्ञान करने के लिए नहीं आ रहा है। भारत के पास एक लंबा अनुभव है, यहां की एक ज्ञान परंपरा है। उस अध्यात्म के क्षेत्र में है, गणित के क्षेत्र में है, सांख्य के क्षेत्र में है, मेटलर्जी के क्षेत्र में है, प्रशासनिक क्षेत्र में है, विदुर नीति है, वेद है, वेदांग। दुनिया की चाह ये है। आज उस भारतीय ज्ञान परंपरा को क्या हम खंगालते हैं, क्या हम पढ़ते हैं? आज के युवा को उसकी तैयारी करनी पड़ेगी, यह आवश्यक है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो भी भारत बढ़ेगा, परंतु विश्वगुरु नहीं बनेगा। चीन है, चीन ने बड़ी आर्थिक प्रगति कर ली है, परंतु वह विश्वगुरु नहीं है, क्योंकि उसने जो कुछ भी किया है वो दुनिया की फैक्ट्री जरूर है, परंतु विश्वगुरु नहीं है, क्योंकि उसका ज्ञान और उसके तरीके वो वस्तुतः यूरोप से ही आए हुए हैं। यदि हमको विश्वगुरु बनना है तो अपनी ज्ञान परंपरा का अध्ययन हमको करना पड़ेगा। और बंधुओं, सिर्फ अध्ययन से काम नहीं चलेगा। विश्व सिर्फ हमसे किताबें सुनना नहीं चाहता, वो तो शायद ट्रांसलेट करके पढ़ चुका है, हमसे ज्यादा भी पढ़ चुका है। भारत की विशेषता यह है कि भारत उस ज्ञान परंपरा के आधार पर चला भी है। वो हमसे उसके आचरण को देखना चाहता है। उस आचरण को करने के लिए हम सन्नद्ध हो रहे हैं क्या? आज का भविष्य इस बात के लिए तैयार होने से।